आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है और आज की वीडियो में बताएंगे Cubase 13 Pro के बारे में, इसके बेसिक टूल्स, इसमें हम रिकॉर्डिंग कैसे करेंगे, स्टीरियो ट्रैक कैसे बनाएंगे, कोड को कैसे प्ले करेंगे, या फिर अगर हम मिडी को रिकॉर्ड करना चाहें तो मिडी को कैसे रिकॉर्ड करेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जब आप अपना Cubase 13 Pro open करोगे तो सबसे पहले कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। अब इसमें सबसे पहले आपको मिलेगा रिसेंट का ऑप्शन। मान लीजिए आपने कोई भी प्रोजेक्ट को अगर पहले से सेव करके रखा है तो वो सारी लिस्ट यहाँ पे दिख जाएगी, आप इसको डायरेक्ट यहाँ से ओपन कर सकते हो। उसके बाद में मिलेगा रिकॉर्डिंग का ऑप्शन, स्कोरिंग का ऑप्शन, प्रोडक्शन है, मास्टरिंग है, उसके बाद में मोर का ऑप्शन है। यहाँ पे आपको एम्प्टी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है और उसके बाद में यहाँ पे आपको आ जाना है प्रॉम्प्ट फॉर प्रोजेक्ट लोकेशन, इस पर क्लिक कर देना और यहाँ पे आपको दिख जाएगा क्रिएट, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद में आप अपने कोई भी एक फोल्डर में आप इसको डाल सकते हो, सिलेक्ट कर सकते हो। तो अभी मैंने यहाँ पे डेस्कटॉप पे एक फोल्डर बनाया हूँ Cubase 13 Pro के नाम से। हम जो भी प्रोजेक्ट बनाएंगे इसी पे सेव करेंगे। हम यहाँ पे सेलेक्ट फोल्डर के ऊपर क्लिक कर देंगे। उसके बाद में Cubase 13 Pro का कुछ इस तरह से जो लुक है, जो इंटरफेस है, वो आपको देखने के लिए मिल जाएगा। अब हम सबसे पहले इसमें फर्स्ट बेसिक आपको जानकारी देंगे। हम सबसे पहले मान लीजिए हम इस पर अगर कोई भी रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो रिकॉर्डिंग करने के लिए हमारे पास साउंड कार्ड होना चाहिए और माइक की सेटिंग भी होनी चाहिए, कितने माइक हैं, कितने माइक का साउंड कार्ड है। तो इसके लिए सबसे पहले हम स्टूडियो के ऊपर आएंगे, स्टूडियो सेटअप के ऊपर क्लिक करेंगे और उसके बाद में यहाँ पे दिख जाएगा ये एसीओ ड्राइवर के सामने देखिएगा, इस पर क्लिक कीजिएगा इस बॉक्स के ऊपर। तो जो भी आपका साउंड कार्ड है उसका आपने ड्राइवर इंस्टॉल करके रखा होगा, वो आपको ड्राइवर यहाँ पे वो यहाँ पे चालू कर देना है, जिसे हम यहाँ पे चालू कर देंगे। तो फ़िलहाल अभी यहाँ पे रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो अभी आप यहाँ पे हम फ़िलहाल F L studio S O select करेंगे, स्विच कर देंगे। उसके बाद में यहाँ से हम ओके कर देंगे। ये आपकी फर्स्ट सेटिंग कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद में रिकॉर्डिंग करने के लिए सबसे पहले ज़रूरी होता है कि हमें रिकॉर्ड कैसे करना है। तो रिकॉर्डिंग करने के लिए हमें एक ट्रैक होना चाहिए हमारे पास, मोनो का ट्रैक, और हम किस ट्रैक के ऊपर रिकॉर्ड करेंगे, हमारे पास कराओके ट्रैक या फिर कोई बना बनाया हो हमारे पास एक म्यूजिक ट्रैक होना चाहिए। तो उसको सबसे पहले लेने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे आना है और यहाँ पे दिख जाएगा इम्पोर्ट का ऑप्शन। फिर आपको ऑडियो फाइल के ऊपर चले आना और उसके बाद में कोई भी आपको एक ट्रैक यहाँ पे ले लेना है, जैसे कि मैंने एक ट्रैक ले लिया और यहाँ से आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद में कुछ इस तरह से दिख जाएगा। अभी देखिए इसका कोई भी बीपीएम यानी कि टेम्पो इसका सेट नहीं किया, तो टेम्पो इसका सेट करने के लिए हमें इसका बीपीएम पता होना चाहिए। तो इसका बीपीएम है 110। तो यहाँ पे देखिए आप यहाँ से इसका बीपीएम सेट कर सकते हो। डिफ़ॉल्ट 120 रहता है, तो हम क्या करेंगे 110 सेट कर देंगे। जैसे 110 टाइप करेंगे तो देखो यहाँ पे परफेक्ट बीट पे आ जाएगा कुछ इस तरीके से। और अब हम इसको सुना करके भी आपको दिखा देते हैं।
अब क्या करेंगे, देखो शुरू में इतना एक्स्ट्रा पार्ट है, हम इसको कट करेंगे। तो कट करने के लिए ये टूल्स है हमारे पास, कट कट कर देंगे इस तरह से। इरेज का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे कट जाएगा। फिर इसके एरो के ऊपर आपको क्लिक कर देना है और फिर इसको पकड़ करके पीछे के साइड ले जाना है। ये आपका कुछ इस तरह से यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगा। अब इसको जितना आप सिलेक्ट करना चाहो तो आप इस चीज़ से यहाँ पे सिलेक्ट भी कर सकते हो। उसके बाद में हमारे पास एक ट्रैक भी आ गया। अब यहाँ पे एक चीज़ और है, देखो यहाँ पे क्लिक मिलेगा मेट्रोनोम, ये कुछ इस तरह से मेट्रोनोम। अब ये काम क्या करता है, ये टिक टिक बजता रहता है। मान लीजिए आपके पास अगर कोई ट्रैक नहीं है, आपके पास अगर कोई सिंगर आता है और क्लिक पे उसको रिकॉर्ड करना चाहते हो, क्लिक पे कैसे रिकॉर्ड करोगे, तो मेट्रोनोम को आपको चालू करना पड़ेगा। तो फिलहाल अभी हम इसको म्यूट कर रहे हैं। अभी देखो इसको हम चालू कर देंगे, ये देखिए टिक टिक बोलने लग जाएगा। तो आप इसको चालू भी कर सकते हो, यहाँ से आप बंद भी कर सकते हो। उसके बाद में अब आपको रिकॉर्डिंग करना है, तो रिकॉर्डिंग करने के लिए आपके पास एक मोनो का ट्रैक होना चाहिए, तो तभी आप रिकॉर्ड कर पाओगे। तो देखो यहाँ पे प्लस का आइकन है, आप इस पर भी करके और ऑडियो के ऊपर सेलेक्ट करके और यहाँ से भी आप ट्रैक ले सकते हो। यहाँ पे आप माइक सेलेक्ट कर दीजिए, जैसे कि मेरे दो चैनल का साउंड कार्ड है, दूसरे वाले चैनल पर माइक लगा हुआ है और यहाँ से ऐड ट्रैक करेंगे तो यहाँ से एक ट्रैक यहाँ पे बन करके रेडी हो जाएगा। इसको आप यहाँ से बड़ा भी कर सकते हो कुछ इस तरह से। दूसरा आप यहाँ से भी ट्रैक ले सकते हो कुछ इस तरह से, यहाँ से भी आप ट्रैक लेना चाहो तो ले सकते हो। उसके बाद में यहाँ पे ट्रैक ले लिया आपने। अब यहाँ पे आपको वोकल रिकॉर्ड करनी है, तो वोकल रिकॉर्ड करने के लिए यहाँ पे देख सकते हो रिकॉर्डिंग करने का ऑप्शन है। हम जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करेंगे हम अपने वोकल को यहाँ पे रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो चलिए हम डेमो के लिए आपको बता देते हैं कि कैसे हम रिकॉर्ड करेंगे। अभी हमने म्यूट करके रखा अपने ट्रैक को। हेलो, तो अभी आप सुन सकते हो जो हम यहाँ पे रिकॉर्ड कर रहे हैं वो हमारे Cubase 13 Pro के अंदर रिकॉर्ड हो रहा है हमारे माइक के थ्रू। हमने प्रेस बटन दबाया, रिकॉर्डिंग ऑफ हो गई। अब इसको दोबारा आप सुन भी सकते हो। हेलो, तो अभी आप सुन सकते हो जो हम यहाँ पे रिकॉर्ड कर। अब इसको हम क्या करेंगे, देखो इस तरह से हम सिलेक्ट भी कर सकते हैं। जैसे हमें इतना ही सुनना है तो इसको हम सिलेक्ट कर लेंगे इस तरह से। हमने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया और कुछ इस तरीके से। और एक चीज़ और है इसमें, आप टूल्स यहाँ पे देखिएगा, ये होता है एक्टिवेट करने का। मान लीजिए हम इसको अगर एक्टिवेट कर देंगे तो देखो एक ब्लू कलर की आ जाएगी। अब इसका मतलब क्या हो गया कि अब मैंने इसको एक्टिवेट कर दिया है और मैंने सिलेक्ट भी कर दिया है, तो ये सिर्फ इतना ही बजेगा। अभी हम आपको सुना रहे हैं। हेलो, तो अभी आप सुन सकते हो जो हम यहाँ पे रिकॉर्ड कर रहे हैं वो हमारे Cubase 13 Pro के अंदर रिकॉर्ड हो रहा है हमारे माइक के थ्रू। हेलो, और कर्सर आपका फिर से वहीं से आ जाएगा, फिर से आपका स्टार्ट हो जाएगा। अगर इसको आप मान लीजिए, इसको अगर आप लॉक नहीं करते हो, मान लीजिए आपको इतना ही सुनना है, सिर्फ इतना, रिकॉर्ड हो रहा है हमारे माइक के थ्रू, तो ये आगे की तरफ चला जाएगा। तो इस तरह से अगर इसको लॉक कर दोगे तो बार बार आप उसी चीज़ को सुन सकते हो। उसके बाद में मान लीजिए आपने वोकल को यहाँ पे रिकॉर्ड कर लिया और अब आप इस पर प्लगइन्स लगाना चाहते हो, इफेक्ट डालना चाहते हो, तो यहाँ पे एडिट चैनल का ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ से भी कर सकते हो या फिर आप यहाँ से भी कर सकते हो, दोनों से भी आप कर सकते हो। यहाँ पे क्लिक करना है तो ये कुछ इस तरह से इंटरफेस यहाँ पे दिख जाएगा। सबसे पहले आपको चैनल स्ट्रिप का ऑप्शन मिलेगा, गेट का, कंप्रेसर का और इक्यू का, टूल्स का, सेट का और उसके बाद में लिमिटर का। तो हम क्या करेंगे, इक्वलाइजर के ऊपर क्लिक करेंगे और उसके बाद में हम यहाँ पे अपने जो भी हम अपनी आवाज़ में फ्रिक्वेंसी कट करना चाहते हैं, बेस फ्रिक्वेंसी या हाई फ्रिक्वेंसी को कट करना चाहते हैं, मिड को हाई करना चाहते हैं, फिर कट करना चाहते हैं, तो हम इस इक्वलाइजर पैनल की मदद से हम कर सकते हैं कुछ इस तरह से। ट्रेबल बढ़ाना चाहते हैं बढ़ा सकते हैं, कट करना चाहते हैं कट कर सकते हैं। तो फिलहाल हम जल्दी जल्दी यहाँ पे आपको डेमो के लिए बता रहे हैं, जब कंप्लीट वीडियो लाएंगे तो हम बताएंगे कि कैसे हम वोकल की मिक्सिंग मास्टरिंग कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पे आ जाता है इंसर्ट का। हम यहाँ पे कोई भी प्लगइन्स ऐड करना है, जैसे कंप्रेसर का प्लगइन्स ऐड करना है तो बहुत सारे कंप्रेसर के प्लगइन्स मिल जाएंगे, हम इनको ऐड कर सकते हैं। जैसे कि ये Cubase फाइव सॉरी ये आपके Cubase 13 Pro का ही प्लगइन्स है कंप्रेसर। उसके बाद में और भी जो आपके पास वेब प्लगइन्स हैं उनके भी आपको प्लगइन्स यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे, जो आपने एक्सटर्नल यहाँ पे इंस्टॉल करके रखे हैं वो भी सारे मिल जाएंगे। रिवर्ब के मिल जाएंगे, रिवर्ब आप ऐड कर सकते हो और इक्विप प्लगइन्स यहाँ पे ऐड कर सकते हो, डिले भी प्लगइन्स आप ऐड कर सकते हो इस तरह से। उसके बाद में मान लीजिए आपका वोकल भी यहाँ पे रेडी हो गया, अब आपको मिडी करना है तो मिडी करने के लिए आपको एक इंस्ट्रूमेंट ट्रैक बनाना होगा, राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद में यहाँ पे दिख जाएगा ऐड इंस्ट्रूमेंट ट्रैक का, इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे देखिए फर्स्ट पे सीरम प्लगइन्स यहाँ पे ऑन होके आ जाएगा। आप चाहो तो यहाँ पे कोई भी दूसरा प्लगइन्स यहाँ पे ले सकते हो। तो फिलहाल अभी हम यहाँ पे सीरम प्लगइन्स ही लेंगे और उसके बाद में एडिट ट्रैक के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे एड ट्रैक के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये पैनल खुल के आ जाएगा सीरम प्लगइन्स। अगर ये कट जाता है तो आप यहाँ से इसको चालू कर सकते हो। ये चालू हो गया। अब यहाँ से जाएंगे, हम यहाँ से प्रेसेट को सेलेक्ट कर लेंगे। तो बहुत सारे प्रेसेट हैं जो भी हम प्रेसेट यूज करना चाहें यूज कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक ब्रास का प्लग यहाँ पे प्रेसेट है, इसको यहाँ से कट कर देंगे। अब इसको अगर हमें प्ले करना है तो प्ले कैसे करेंगे, अब आपको अल्ट के दबाना है। जैसे आप अल्ट के दबाओगे तो यहाँ पे एक ऑन स्क्रीन कीबोर्ड खुल के आ जाएगा, कुछ ये इस तरह से दिखेगा, नंबर में दिखेगा। तो जब आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, ये बिंदु के ऊपर जैसे क्लिक कीजिएगा तो सारा यहाँ पे मिडी में आपका दिख जाएगा। अब यहाँ पे जो भी आप नोट प्ले कीजिएगा तो यहाँ पे कई सारे आपको प्रेसेट मिल जाएंगे। जो अगर ये प्रेसेट अच्छा नहीं तो आप सेकंड प्रेसेट आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। जैसे ये प्रेसेट आप यूज कर लीजिए।
अब जैसे इसको हमें रिकॉर्ड करना है मिडी को, तो हम क्या करेंगे, वोकल को भी यहाँ पे म्यूट कर देंगे। सिर्फ आपको समझा रहे हैं कि अगर हम मिडी को रिकॉर्ड करना चाहें Cubase 13 Pro के अंदर तो कैसे रिकॉर्ड करेंगे। तो सिंपली आप प्लगइन से ले लीजिएगा, उसके बाद में आप यहाँ, अगर आपके पास मिडी है तो मिडी से रिकॉर्ड कर लीजिए, नहीं है तो कीबोर्ड से आप अपना जो आप अपने पीसी का जो कीबोर्ड है आप इसको मिडी की तरह यूज कर सकते हो। यहाँ पे आपको रिकॉर्डिंग के बटन को इनेबल करना है। हमने यहाँ पे रिकॉर्ड कर लिया। रिकॉर्ड करने के बाद में अब इसको हम यहाँ से कट कर देंगे। उसके बाद में हम अपने जो भी मिडी को प्ले किए हैं, अब मिडी को हम एडिट करना चाहें, जैसे कि जो नोट आगे पीछे हो गए हैं, तो क्या करेंगे, डबल क्लिक करेंगे तो ये कुछ इस तरह से आ जाएंगे। अब ये नोट शायद आपको कुछ इस तरह से दिखाई दे, पतले पतले साउंड। तो ये जो नॉब है इसको आप इस तरह से कर सकते हो, ये बड़े हो जाएंगे और इस तरह से आप इनको आगे पीछे कर सकते हो। एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, नोट आपके बीट पे शायद नहीं होंगे, यानी कि क्वांटाइज पे नहीं होंगे। ये चीज़ देखिए, क्वांटाइज पे नहीं, सब आगे पीछे है। तो इनको क्वांटाइज पे लाने के लिए क्या करना है, आपको कंट्रोल ए प्रेस करना है। जब कंट्रोल ए प्रेस कीजिएगा तो ये सब सिलेक्ट हो जाएंगे। उसके बाद में देखिए, जैसे हम क्यू दबाएंगे तो ये सारी फाइलें क्वांटाइज पे आ जाएंगी। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, ये देखिए जो आगे पीछे थे सारे क्वांटाइज पे यहाँ पे आ चुके हैं। उसके बाद में यहाँ पे हम इसको कट कर देंगे। हम यहाँ से इस तरह से मिडी को भी रिकॉर्ड कर सकते हैं, उनको प्ले कर सकते हैं, उनको एडिट कर सकते हैं। इसको भी म्यूट कर देंगे। म्यूट हम इसलिए कर रहे हैं कि सब यहाँ पे एक साथ में नहीं सुनना है, सिर्फ अलग-अलग यहाँ पे सुनना है। अब क्या करेंगे, एक यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट ट्रैक और बना लेंगे। यहाँ पे मैंने लेकर के आपको ये बनाया था, ये दिखाया था सीरम का। अब हम यहाँ से भी ले सकते हैं, इंस्ट्रूमेंट लेंगे और सीरम को ही ले लेंगे, यहाँ पे ऐड कर देंगे। और उसके बाद में फिर से यहाँ पे प्रीसेट पे जाएंगे और उसके बाद में पियानो के ऊपर क्लिक कर देंगे। इसको हटा देंगे यहाँ से। हटाने के बाद में अब एक चीज़ और दे-, देखिएगा, यहाँ से अगर आप मान लीजिए कोड को प्ले कर रहे हो तो यहाँ पे देखिए इसके कुछ टूल्स आप मैंने यहाँ पे हाइड करके रखे हैं। सबसे पहले वो भी हम आपको दिखा देते हैं। जैसे कि अगर हम ये प्रेस करें तो जो यहाँ पे चैनल का जो ऑप्शन आ रहा था वो यहाँ पे हट जाएगा। ये जो चैनल का ऑप्शन है हट जाएगा, देखो यहाँ से। लेकिन हमें हटाना नहीं है, बाई चांस से हट जाता है तो यहीं से आप इसको सही कर सकते हो। उसके बाद में अगर हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो जो इंस्पेक्टर और विजिबिलिटी का जो ऑप्शन था वो भी यहाँ से हाइड हो जाएगा। बाई चांस अगर कभी हाइड हो जाता है तो आप यहाँ से इसको इनेबल कर सकते हो। तीसरे अगर यहाँ पे फोर्थ पे क्लिक करेंगे तो ये कुछ इस तरह से आ जाएगा, लेकिन हमें यहाँ पे क्लिक करना है कोड के ऊपर। सबसे पहले हम यहाँ से कट कर देंगे और हम यहाँ पे एक बार क्लिक करेंगे जो भी हमने बी एस टी लिया है, और उसके बाद में इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे देखिएगा जो भी हम कोड को प्ले करेंगे, C minor, G minor, B flat, F, तो इस तरीके से आप कोड को सुन भी सकते हो कैसा साउंड करेगा और उनको आप यूज भी कर सकते हो। बहुत ही अच्छा तरीका है। इसको हम यहाँ पे ले आएंगे, हम ऐसे पकड़ करके रख देंगे, हमारा देखो कोड बन करके रेडी हो जाएगा, रेडी हो चुका है। देखो इस तरह से हम डबल क्लिक करेंगे इसके ऊपर, देखो यहाँ पे सारे नोट्स आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे, ये कुछ इस तरह से। तो आप यहाँ से कोड को प्ले कर सकते हो, बहुत ही अच्छा तरीका है। तो मैंने आपको सारी जानकारी बता दी है इस Cubase 13 Pro के अंदर कि कैसे हम इसके अंदर क्या करेंगे, ट्रैक कैसे बनाएंगे और रिकॉर्डिंग कैसे करेंगे, प्लगइन्स कैसे यूज करेंगे, मिडी कैसे रिकॉर्ड करेंगे, सारी जानकारी बता दिया है। टूल्स के बारे में भी बता दिया है मैंने आपको। अब उसके बाद में हम यहाँ पे आएंगे फाइल के ऊपर। मान लीजिए हमारा पूरा ट्रैक तैयार है, अब इसको एक्सपोर्ट करना है तो एक्सपोर्ट के ऊपर आएंगे और ऑडियो मिक्स डाउन मिल जाएगा। यहाँ पे हम नाम डाल सकते हैं, कोई भी गाने का नाम जो हम बना रहे हैं, फिर बीट कुछ भी बना रहे हैं। उसके बाद में यहाँ पे आ जाता है फाइल टाइप, इसके ऊपर क्लिक और एक जो है मिक्स डाउन यहाँ पे देखिएगा पाथ, इसका पथ सेलेक्ट करना है तो हम डेस्कटॉप ही सेलेक्ट कर देंगे, सेव के ऊपर क्लिक कर देंगे। उसके बाद में फाइल टाइप, तो वेब में अगर आपको एक्सपोर्ट करना है तो वेब पे क्लिक कीजिए, एम पी थ्री में करना है तो यहाँ पे आप M P E G one layer three वाला सेलेक्ट कर दीजिएगा तो आपका एम पी थ्री फार्मेट में आएगा। उसके बाद में सैम्पल रेट यहाँ पे दिख जाएगा, सैम्पल रेट जो भी आपको लगता है अच्छा वो आप सेट, सेट कर सकते हो। बिट रेट यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा, तो यहाँ पे वन, वन ट्वेंटी एट होगा तो यहाँ पे आप थर्ट यहाँ पे तीन सौ बीस के बी पी एस कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे आपको एक्सपोर्ट, जैसे आप क्लिक कीजिएगा एक्सपोर्ट ऑडियो, जो भी आपका गाना होगा वो यहाँ पे एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे एक्सपोर्ट हो चुका है आपका गाना। तो इस तरह से आप एक्सपोर्ट कर सकते हो। अभी मान लीजिए आपने जो प्रोजेक्ट को सेव किया था, जो फाइल बनाया था फोल्डर के अंदर, उसको सेव करना है तो यहाँ पे फाइल के ऊपर आइए, सेव के ऊपर आप एक बार क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे आप नाम डाल दीजिए, कुछ भी नाम डाल दीजिए, फिर यहाँ पे आप सेव के ऊपर क्लिक कर दीजिए। प्रो-, प्रोजेक्ट आपका सेव हो गया है। हम आपको दिखा भी देते हैं, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखिए यहाँ पे आपका सेव हो चुका है। और ऑडियो के ऊपर क्लिक करेंगे, जो भी हमारा ऑडियो था वो ऑडियो यहाँ पे सुनने को आपको मिल जाएगा, यानी कि हमारा ऑडियो था और रिदम था हमारा। तो जब आप इसको ओपन कीजिएगा, जो आपने प्रोजेक्ट को सेव किया है, तो ये इसी तरीके से आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। तो इस तरह से आप उसको दोबारा ओपन कर सकते हो। तो I hope दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और इसके सारे ट्यूटोरियल मैं लाऊंगा अपने इस चैनल पर कि कैसे हम गाने की रिकॉर्डिंग करेंगे, कैसे मिक्स करेंगे, कैसे मास्टर करेंगे, इसके अंदर कोड को कैसे बनाएंगे और हम इसके अंदर जो भी रिदम होता है रिदम कैसे बनाएंगे, वो सारी वीडियो इस चैनल के अंदर आने वाले हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल से जुड़ने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।